बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे जी आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको जहाँ रखे, खुश रखे, हंसता मुस्कुराता रखे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सिक्स मंथ बेबी का बहुत ही प्यारा सा कंप्लीट ड्रेस। तो ये इसका अपर पार्ट है जो मैंने फोर फोल्ड रखा हुआ है, हमने ऊपर से इसको डबल स्टिच करना है। तो इसकी जो विड्थ है वो अलेवन इंच है और इसकी जो लेंथ है वो फाइव इंच की है। इसको ऐसे हम डबल फोल्ड कर लेंगे। अब हमने इसकी शोल्डर पे निशान लगाना है। तो शोल्डर पे जो हम निशान लगाएंगे वो थ्री इंच पे लगाएंगे। अगर आपका बेबी हेल्दी है तो वो आपने थ्री पॉइंट फाइव इंच पे लगा लेना है। और लेंथ में हमने वन इंच पे ऐसे निशान लगा के तो इसको अरेब निशान लगा लेना है हमने सीधा। अब इसको कट कर लिया है। नीचे से हमने हाफ इंच की इधर से गुलाई दे देनी है और साइड से हमने हल्की सी शेप देनी है बस कटिंग में। तो अपर पार्ट की कटिंग हो गई है। ये देखिए, ये फोर फोल्ड कपड़ा मैंने लिया था, ऊपर से हमने डबल स्टिच करेंगे। ये जो मैं ड्रेस तैयार कर रही हूँ ये वन मीटर में मैं तैयार कर रही हूँ। तो ये शोल्डर पट्टी के लिए मैंने जो स्टेप लिए हैं वो फाइव इंच इसकी लेंथ है और इसकी विड्थ जो है वो one point five inch double fold में से मैंने करके रखा हुआ है। तो ये मैंने लेस ली है। लेस को हमने फ्रंट पार्ट पे अटैच करना है, तो उसका मैंने सिंगल पार्ट ले लिया है जिस पे हमने इस तरह सिलाई का ऊपर से मार्जिन छोड़ते हुए लेस को ऐसे अटैच कर लेना है। तो लेस जो हमने अटैच करनी है वो जिस हिसाब से हमने कटिंग की हुई है उस हिसाब ने हमने अटैच कर लेनी है। और शोल्डर पे साइडों पे सिलाइयाँ लगा के मैंने इसको पलट के प्रेस कर लिया है। लेस अटैच करने के बाद हमने इस तरह शोल्डर रखने हैं। शोल्डर रखने के बाद ऊपर से इसका हमने सेकंड पार्ट रख लेना है और इसको हमने इस तरह पलट लेना है। जिधर से हमने लेस की सिलाई हमारी नज़र आएगी उस सिलाई के साथ साथ हमने दूसरी सिलाई लगा लेनी है और इधर छोटे छोटे से कट लगा लेंगे। साथ साथ सिलाई हमने इसलिए लगाई है कि हमारी जो लेस है वो हमारी सिलाई के अंदर ना आए। तो ये देखें, हमने सिलाई लगा के इसको पलट लिया है। अब इसको हमने प्रेस कर लेना है ताकि इसकी अच्छी सी नीटनेस आ जाए। अब इसने इसके साथ हमने बैक पार्ट अटैच करना है। तो बैक पार्ट जो है उसका हमने ऐसे सीधा हिस्सा रख लिया है। ये सीधे वाली साइड है और उसके ऊपर हमने ऐसे स्टेप रख लेने हैं।
अब इसके ऊपर हमने सेकंड पार्ट रख लेना है और जिस तरह हमने कटिंग की हुई है उस हिसाब से हमने एक पैर के मार्जिन से सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद हमने हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं। इसको अब हम पलट लेंगे और इधर भी हमने प्रेस कर लेना है अच्छे से इसको। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी यहाँ तक वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी इस तरह की अच्छी अच्छी और प्यारी प्यारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और बेबी के फ्रॉक्स वगैरह देखने के लिए मेरे चैनल का विज़िट करें, बहुत प्यारी आपको डिज़ाइनिंग मिल जाएगी। तो ये जो आप देख रहे हैं ये मैंने बॉटम पार्ट लिया है। इसकी जो विड्थ है ऊपर से वो हमने सिक्सटीन इंचज़ की ली है और इसकी जो लेंथ है वो एट पॉइंट फाइव इंच की है। इसको हमने नीचे से बारीक सा फोल्ड कर लेना है और ऊपर हमने चुनट डाल लेनी है सिलाई लगा के। ये डबल पार्ट है फ्रंट और बैक का। तो ये देखिए चुनट डाल के तो इसको हमने अटैच कर लेना है अपर पार्ट के साथ, फ्रंट और बैक दोनों हमने अटैच कर लेने हैं। अटैच करने के बाद इस इसकी जो लास्ट सिलाई रह गई है वो साइड की हमने सिलाइयाँ लगानी है। अब मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी। तो ये देखिए बेबी का बहुत ही प्यारा सा फ्रॉक बन के तैयार हो गया है। अब हमने शॉर्ट की stitching करनी है। तो इसकी जो मैंने लेंथ ली है वो 11.5 इंच की ली है और इसकी विड्थ है वो 8 इंच डबल फोल्ड की मैंने ली है। ये फोर फोल्ड कपड़ा है। ऊपर से हमने 1.5 इंच को ऐसे इलास्टिक के लिए फोल्ड कर लेना है और नीचे से हमने हाफ इंच का ऐसे फोल्ड कर लेना है। पाँचे के लिए हमने फोल्ड कर लिया है, इधर हमने सेवन इंच पे निशान लगा लेना है और ऊपर हमने आसन के लिए एट इंच पे निशान लगा लिया है। अब इधर से हमने जो दोनों निशान लगाए हैं वहाँ तक हमने गुलाई दे देनी है, हल्की सी गुलाई देनी है हमने। अब हमने क्या करना है, साइड पे हमने इसकी कटिंग डालनी है। आसन वाली साइड पे जो हम कटिंग डालते हैं तो वहाँ हमने वन इंच का निशान लगाना है। इस तरह हमने सीधी लाइन नीचे से हल्की सी शेप देते हुए इस तरह हमने कट कर लेनी है। तो अब इसकी कटिंग कंप्लीट है, अब हमने इसकी stitching करनी है। तो stitching के लिए हमने इसका जो सीधे वाले हिस्से हैं वो हमने अंदर वाली साइड को कर लिए हैं और एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखते हुए पहले हमने आसन की सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए सिलाई हमने लगा ली है। अब हमने ऊपर से इलास्टिक के लिए फोल्डिंग करना है। कपड़ा जो हमने रखा था 1.5 इंच का हमने इसको सीधा करेंगे और 1.5 इंच का हमने इसको फोल्ड कर लेना है, जैसे हम इलास्टिक के लिए फोल्ड करते हैं। तो ये देखिए इतना बड़ा हमने इसको फोल्ड करना है, क्योंकि इधर हमने डबल सिलाई लगानी है तो इसको हमने डबल फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इधर मैंने थोड़ी सी जगह छोड़ी है इलास्टिक के लिए। अब इधर मैंने हाफ इंच की इस तरह लाइन लगा ली है और उसके ऊपर भी हमने पूरे राउंड पे सिलाई लगा लेनी है। और इलास्टिक के लिए हमने थोड़ा सा ओपन छोड़ेंगे और इलास्टिक जो हमने लेना है वो हमने अपने बेबी के हिसाब से लेना है। ये कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। आप अगर आपका बेबी हेल्दी है तो आप थोड़ा सा बड़ा डाल लें, अगर थोड़ा वीक है तो आप कम डाल लें। बस जो इलास्टिक है वो आपने अपने बेबी के हिसाब से डालना है। तो किसी भी चीज़ से हमने जो भी इसमें हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगाई है, ये इलास्टिक हमने उसके अंदर डालनी है। तो ये देखिए हम इलास्टिक डाल रहे हैं और इलास्टिक को किसी भी आप सेफ्टी पिन से, क्योंकि स्पेस कम है, आप सेफ्टी पिन से तो मैंने बड़े वाली निडल ली है उससे मैं डाल रही हूँ, तो थोड़ी मुश्किल होगी लेकिन डल जाएगी। तो इस तरह हमने डाल के तो इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद इसमें जितनी हमें चाहिए होगी हमने उतनी रख लेनी है, जितना हमारा बेबी का साइज़ है उस हिसाब से रखेंगे। और रखने के बाद इधर हमने अच्छे से सिलाई लगा के इसको पक्का कर लेना है और इसको हमने अंदर की तरफ करते हुए जो हमने इलास्टिक के लिए जगह छोड़ी थी उधर भी हमने सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए हमारी इलास्टिक डल के तैयार है। अब हमने नीचे वाली साइड से बारीक फोल्ड कर लेना है, दोनों साइडों से फोल्ड करेंगे।
और यहाँ भी हमने इलास्टिक अटैच करनी है, अगर आप चाहें तो आप ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन इलास्टिक डालने से थोड़ा अच्छा और प्यारा सा लगने लग जाता है। तो इलास्टिक जो हमने लिया है वो सेवन एट इंचज़ का ले लेना है हमने। तो यहाँ से हमने वन इंच का मार्जिन छोड़ देना है, लाइन लगा लेनी है सीधी, और सीधी लाइन लगा के ऐसे हमने खींच के इलास्टिक इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है, तो हमारी खुद ब खुद चुनट डल जाएंगी। तो ये देखिए चुनट मैंने दोनों तरफ इलास्टिक अटैच कर लिया है। अब इसको हमने उल्टा करना है और यहाँ पर हमने सिलाई लगा लेनी है। तो अब मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक पूरी ड्रेस की दिखा रही हूँ। तो माशाल्लाह कितना प्यारा सा हमारा फ़्रॉक और हमारी शॉर्ट बन के तैयार है। इस तरह के और प्यारे प्यारे डिज़ाइन और फ्रॉक्स के डिज़ाइन देखने के लिए मेरे चैनल का विज़िट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।